UP deled में फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं वो संपन्न हो चुकी हैं। इसके साथ ही बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपनी परीक्षाओं को अच्छे से यहाँ पर एग्ज़ाम में परीक्षाएं दी हैं, अच्छे से आंसर लिखे हैं, बट बहुत सारी मेहनत करने के बाद भी कई सारे स्टूडेंट्स की किसी न किसी सब्जेक्ट में बैक लग ही जाती है। तो हमने इस चीज़ को जानने के लिए यूट्यूब पर एक सर्वे किया और इस सर्वे में एक हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने वोट किया है और इस सर्वे के अकॉर्डिंग किस सब्जेक्ट में स्टूडेंट्स के बैक लगने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, तो इस बारे में जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को आपको स्टार्ट करके दिखाई देते हैं। तो हमने यहाँ पर आपसे पूछा था कि UP deled के फर्स्ट सेमेस्टर परीक्षा 2024 में आपके किस विषय में बैक लगने की संभावना है। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट सेमेस्टर के लिए पूछा था, लेकिन इसमें थर्ड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स भी इंक्लूड होंगे, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि दोनों ही सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट हैं वो सेम रहते हैं, केवल कुछ ही सब्जेक्ट यहाँ पर चेंज होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते होंगे, सबसे पहले हमने यहाँ पर जो सब्जेक्ट लिया था वो था आपका संस्कृत, उसके बाद था आपका math and after that science, SST और सबसे लास्ट में आपका था कंप्यूटर। तो इसमें यहाँ पर जो 1000 स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया है, इसमें सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स ने जिस सब्जेक्ट को सिलेक्ट किया है वो है आपका संस्कृत। यानी कि संस्कृत सब्जेक्ट में स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा डर है कि इस सब्जेक्ट में बैक लग सकती है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका मैथ आता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही होता है कि संस्कृत में ज़्यादा चांसेस होते हैं बैक लगने के, और उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका मैथ रहता है। मैथ में भी काफ़ी बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स को बैक लग जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि परीक्षा में जो चीज़ आपसे पूछी जाती है उसका आप सटीक आंसर नहीं लिखते हैं और फर्स्ट सेमेस्टर में स्टूडेंट्स को इतने ज़्यादा नॉलेज नहीं होते कि जो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है अगर हम गलत आंसर लिखेंगे, ठीक है, इधर उधर लिखेंगे कुछ भी, तो जो मार्क्स हैं वो काट लिए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर ग्रेजुएशन की तरह एग्ज़ाम कॉपी चेक नहीं होती हैं। जो चीज़ आपसे पूछी जाती है केवल एक एक नंबर में वही चीज़ें आपको सटीक जानकारी देना पड़ती है, जो पूछा जा रहा है वही बताना है। अगर कुछ भी आप इधर उधर का लिखते हैं तो आपके जो मार्क्स हैं वो एग्जामिनर काट देते हैं। तो ऐसे में जो सबसे ज़्यादा संभावना है वो संस्कृत में है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका मैथ रहता है। बाकी सारे सब्जेक्ट में बहुत ही कम संभावना रहती है कि इनमें बैक लगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना, अगर किसी भी एक सब्जेक्ट में आपकी बैक लग जाती है तो सबसे पहले तो आपको स्क्रूटनी का मौका मिलता है। आप अपनी एग्जाम कॉपी को दोबारा से यहाँ पर चेक करा सकते हैं स्क्रूटनी के थ्रू। इसकी फ़ीस कितनी होती है अभी मैं आगे दिखा दूंगा आपको लाइव प्रूफ के साथ। उसके बाद अगर दो सब्जेक्ट में भी आपकी बैक लग जाती है, वैसे तो ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि सभी स्टूडेंट्स अच्छे से एग्जाम देते हैं, बट फिर भी इतना सब कुछ होने के बाद भी कई सारे स्टूडेंट्स की बैक लग ही जाती है। तो आपकी जानकारी के लिए जो चीज़ें हैं वो बताई जाती हैं। अगर आपके दो सब्जेक्ट में बैक लग जाती है तब भी आप स्क्रूटनी करा सकते हैं और यहाँ पर आपका जो रिजल्ट आता है उस पर सारे जो दिशा निर्देश हैं वो प्रिंट किए हुए आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको लाइव देखने के लिए मिल पा रहा होगा, इस तरह से कुछ निर्देश देखने के लिए मिल रहे हैं। नंबर एक में बताया गया, यदि किसी प्रशिक्षु की किसी भी विषय की उत्तर पुस्तिका का अनुसंधान यानी कि स्क्रूटनी चाहता है, कोई भी प्रशिक्षु अपनी एग्जाम कॉपी की स्क्रूटनी कराना चाहता है तो उसे परीक्षा परिणाम घोषित होने की तिथि से 30 दिन के अंदर संबंधित डेट में अपना आवेदन जो है प्रस्तुत करना होगा। यानी कि स्क्रूटनी के जो फॉर्म है वो 30 दिन के अंदर अंदर आ जाते हैं। रिजल्ट जारी होने की डेट से 30 दिन के अंदर अंदर स्क्रूटनी का जो फॉर्म है वो आपसे भरा लिया जाता है। और यहाँ पर आपको ये भी बताया गया है कि प्रशिक्षु जो अधिकतम दो विषयों की ही अंकानुसंधान यानी कि जो स्क्रूटनी है वो करा सकता है। आप दो सब्जेक्ट में ही अपनी जो स्क्रूटनी है वो करा सकते हैं, यानी कि दोबारा से एग्जाम कॉपी को चेक करा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया कि इस फॉर्म की जो फीस रहती है वो केवल सौ रुपये होती है। एक सब्जेक्ट की फीस सौ रुपये रहती है। अगर आप दो सब्जेक्ट में स्क्रूटनी फॉर्म फिल करेंगे तो दो सौ रुपये आपको देना ही होंगे। यहाँ पर एक चीज़ और आपको बता दें, 99% केसेस में इसमें आपके जो मार्क्स हैं वो इंक्रीज़ नहीं होते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सौ में से एक या दो स्टूडेंट्स के जो मार्क्स हैं वो इसमें बढ़ पाते हैं। अगर आपके यहाँ पर केवल एक या दो नंबर से आप फेल हो रहे हैं यानी कि बैक लग रही, तभी आप स्क्रूटनी कराएं, अन्यथा आप back paper देने की पूरी कोशिश करें और back paper आपको देना ही पड़ता है। इसके साथ ही यहाँ पर और भी कई सारी चीज़ें बताई गई हैं कि परीक्षा अवधि में मेडिकल अवकाश लेने की दशा में प्रशिक्षु को अनुत्तीर्ण समझा जाएगा, यानी कि उसे नियमानुसार पुनर्परीक्षा उत्तीर्ण करना होगी। चार नंबर में बताया गया कि प्रशिक्षु अधिकतम किन्हीं दो विषयों की लिखित परीक्षा में अनुत्तीर्ण होता है, किन्हीं दो विषयों की लिखित परीक्षा में अनुत्तीर्ण होता है तो उसे आगे आने वाले सेमेस्टर में पुनः लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति प्रदान की जाएगी। यदि दो से अधिक विषयों में अनुत्तीर्ण होता है तो उसे पूरा सेमेस्टर दोबारा पूर्ण करना होगा। जो आपके रिटन एग्जाम होते हैं एग्जाम सेंटर पर, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, अगर आप दो सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं तो दोबारा से आपके ये दोनों सब्जेक्ट के पेपर हो जाएंगे, आपको आगे आने वाले सेमेस्टर में कोई परेशानी नहीं होगी। जैसे कि आप मान लीजिए फर्स्ट सेमेस्टर में फर्स्ट सेमेस्टर में आपके एक या दो सब्जेक्ट में बैक लग जाती है, एक या दो सब्जेक्ट में आप यहाँ पर एग्ज़ाम नहीं देते हैं तो आप आगे आने वाले सेमेस्टर में भाग ले पाएंगे। यानी कि आगे आने वाले जो भी अपना अगला सेमेस्टर है, सेकेंड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर, उसमें आपको परीक्षा देने के लिए मिलेगा, ठीक है। उसके साथ साथ जिन सेमेस्टर में आप फेल होंगे या जिस सेमेस्टर में आप अनुत्तीर्ण होंगे, अनुपस्थित होंगे, उन सब्जेक्ट की भी आपको परीक्षा देनी होगी। लेकिन अगर दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में आपको बैक लगती है तो उस पूरे सब्जेक्ट, उस पूरे सेमेस्टर के पेपर आपको दोबारा से देना पड़ेंगे जिस सेमेस्टर में आपके दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में बैक लगी और आप अगले सेमेस्टर के जो पेपर हैं वो नहीं दे पाएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे comment बॉक्स में जरूर टाइप करें। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.